प्रोग्रेम तारो से करें बातें के एक और एक्साइटिंग एपिसोड के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान हिना न्याजी परपल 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 तरफ यह बाते हो बाते होंगी लेकिन तारों से जी ताज के हमारे पहले महमान फिल्म, टीवी, स्टेज, आक्टेंग, डारेक्शन, प्रोडक्शन कोई ऐसा काम है जो इन्होंने नहीं किया मतलब सारे काम आशाला से कर चुके हैं और अगर इनके बारे में कहा जाए कि ही इस वान मैन आर्मी तो ये गलत ना होगा तश्रीफ लाते हैं जनाब सलीम शेक साहाँ माजीवा, वेलकम सार, वेलकम अच्छा लड़कियों को तो आप लोग आते ही कॉंप्लिमेंट देते हैं मैं मानू करी दिये लेकिन माफी चानना जेटे वेस कोड़न बटल लवाए ओ भाजिया लवा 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 दिये बेनी क्हाँ न शेक भी लगदा न यार खोल के नी हस्रा है यह जा ने ना इक शेक साफना बजाए ट हाटरा के जा रए श्वारा जोरे आप यह एक का रोग साब टर्लीवन करना दे टर्ट्लीवन करना थे तक भॉद वहाँ हो गए उच्यों क्यों पैकेज लाना पो तोड़ी मांग लो चंगी मांग एक शेह साब करना बिली रोंदी आई मैं क्या किया है बिली मेरा चुवा भी खोला था मैंनो मार रहा हूँ यह हो जाए बंदे ना व्यामत एसोने कपड़े बागे भागे भाई यह क्या अरे भाई अगर लडाई जगड़ा हो गया तो कोई तो दोड़ा तयार रहना जाए जाए है सारी दुनिया शेह है लेकिन सलीम सब सब तो बड़े शेह ने किस तरह जी डैलेक भी लंबा नी बोल दे अच्छा जी के देने भी छोड़ी घरना गुजार रहने थे पूरे दोड़ो सब एक और बोले और हमारी अगली महमान बहु कैसी है कॉमल प्लीज तरह श्रीफ रखें आइम गॉड आइम गॉड थांक यू माशा आला जुटी इना ने बहुत उते तक बनी पिरियां दर्द कर दिये दोड़ी जिन्ना मर्जी कॉमल नू छेड़ो कुष नी जी होना क्या हूं जी तसमें खुलन कद जुटी मारेगी शेक साब लोका ने टीवी केबल लाई हुं दी ना इना ने जुटी नुल लाई है पूरी कमाँ़ के बेखु एकुकेबल लगी जुटी शेक साब प्यारी क्यों लगी एसे एदी नाख भीन और ज़ला जी नीए अजी आपने कुछ फेशन की स्थाइल की सेंस नहीं नहीं यह हुंदी थे हिना कोई बैठे हुंदे आपके फैशन सेंसे मेरा क्या लेना देना? जब छोटे पर आदा सूट पागिया थे तानू कुडियान फैशन दी सेंसे ससी तरीफ हिना करिये तुसी रोन दिया फिरो सलीम शेक साब मुझे के बताईए कि आपको जावेद शेक साब के भाई होने का फाइदा हुआ या फिर नुकसान क्या स्रागल ज्यादा करनी पड़ी या कम फाइदा तो एक यह हुआ के उनकी वज़ा से मैं आया नुकसान बहुत सारे हुए अच्छा वो क्या जब मैं फिल्म डस्ट्री में आया था तो लोगों ने का कि शायद क्योंके भाई की वज़ा से आया हूँ तो बहुत सारी आपको पता है पॉलिटिक्स भी होती है चीजे होती है कि शायद यह इसका भाई है तो इस वह से फिल पड़ता है कि 175 सीरियल्स की है मैंने तकरीबन कोई 20-25 फिल्में भी की है लेकिन उनकी वह इसे नहीं की अपने टालेंट की आप चलते हैं अगर मेरे में टालेंट ना होता तो शायद एक दो फिल्में या एक दो ड्रामे करके फिर आपको पता हो पिर नजर भी आते एक्ट को फेस किया बहुत सारी अख़बार में भी आता था उस जमाने में बहुत सारी चीजे थी लेकिन अल्ला का शुकर है ठीक है क्रिटिक्स पर इंपॉर्टन है जब लोग आपको क्रिटिसाइज कर रहे होते हैं तो एक माइंसेट बन जाता है कि मैंने इनको गलत प्रूफ कर करने की भी जरूरत नहीं है आप अपना काम करें उसको एक फोकस करें अल्ला ताला इजद देता है और आप उस पर लगे रहे हैं तो खुद बखुद बंद हो जाते हैं यह ना फाइदा तो होता है जी आस्ता साब के वारत साब बहुत बड़े फंकारत है अच्छा पापा भी अपने प्राधिवे तो फेल चाहा है अच्छा वो कैसे उन्हों बाजदन करके फेल चुड़ाती अच्छा यह आप सतर साला तो काम करें लिए कोमल आप ब्यूटिशन भी हैं मॉझे यह बताएं के दिल के ज्यादा करीब कौन सा काम है दिल के ज्यादा करीब I think ब्यूटिशन भी टेशन वो मेरा काम है उसे मैं आगे जा रही हूं और उसको मैं अलरडी ग्रो कर रही हूं अपका क्या अपना सेलों मेरा अपना सेलों होना चाहिए क्या बच्पन से शॉक्ता में अच्छा था बिजनस वूमन बनने का च्छा जबता तो फर मुझे यह ब अज़ालियल्ला। मेकप खुद करती हो क्या जबागी भी अर्टेस्ट भी रख्ण के लिए ही है ने में खुद तो नहीं किरती है, इंप आड़ी हो मैकप रगती है तो अपना खुद करती हो आपना बेस्लिय को अच्छा मेकप किया, भाजकल भी करती है नहीं आजकल पाकिस्तान दी फिमन स्टार है, आलिया रियास, उना नाना दी बड़ी शकल मेली, बेलकुल, बेलकुल, मैं भी शुरूर में अपना मेकप खुद ही करता था, तेरा कारा मेकप बाबा, बाबा तेनों ते यह नहीं पता, के मूह कि थोते कर तो ना, आम बंदा है पता है, वाट टाकिस्तान दी रेख माल, बेलको ते रांक बदलेगा, तो नीला निकलाएगा, और तो नी निकलाएगा, तो नी तो आटी एपर गी ना, ब्यूटिशन दा कस हो रहे, इन गया सिआ जी अब मेरे वालानू करल पर ले, उन्ने कुरल ल कर देता वे, ने और आणरा लडगा चुह सब्सक्राइब कर मेरा जी कि उनके साथ काम करने का इंच्पिरियंस कैसा था या पो मुष्किल लगा उनके साथ काम करना या फिर आपने जॉय कि और उनकी परिस्नालिटी कैसी है थोड़ा सामें भी बता दी तो मेरा को हमेश्या आप इन्जॉय करत मेरा भी शामिल है, रेशम भी है, सना भी है यह जब प्रॉपर सेट पे मेरा फाल एक घंटा पहले आ जाती है, एक टाइन जोगर्ट कॉल टाइम है ना कॉल टाइम से पहले लेकिं मीरा का यह है कि मीरा की बाते बहुत मज़े की होती है इसको एंजॉय करते है कुछ समझाओ भी क्यार ये ऐसे नहीं ऐसे करना तो वो अपनी मर्जी से ही करते है कोई खुश्गवार वाकिया हमाई साथ भी शेयर करें कोई शूट का किस्सा एक अदाफा को इंटर्व्यू था प्रेस कॉंफरेंस थी जो एक फिल्म रिलीज हो रही थी तो उस पर ये बार-बार पिछे कह रही थी कि यार मैंने कुछ नया बोलना है तो हम समझा रहे थे कि यार नहीं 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 जो सवाल किया जाए उसका आपको पता है फिर वो बोला लोग हसे भी वहाँ पर तो बाद में कहती है कि मुझे समझ नहीं आता मैं क्या कर जाती हूँ इस तरह की है वो मासूमियत भी है उसमें सारी चीजे हैं लेकिन यह कि उसको समझाने से भी आप समझा दो ना कि यह नहीं बोलना तो वो शायद व के लिए मैं बिलीफ करता हूँ अब इसे बिलीफ करता है क्यूंकि आपको एक ख़बर आने पर पूरा पूरी दुनिया में वो एकदम से वाइरल हो जाए तो वो आप एकदम से आपको प्रता है तो यह भी एक है एक किसा मैं नशाही हूं दा है पूरा मेरे समझ ने अक्ष मुझे दू किसी ने डवास भी दिया है क्यूंकियों आप आप आगी मैं गषार वो सेनिर थी अम कब आगे थोड़ी देर बादो पड्यूसरा आगया मैंडम मैंने आपको दिया कब दिया ड़ा कितना दिया मोजे इतने पैसे दो गया तो मैं एंट्री करोंगी और लग नि रार्ले साथ परेज लोगी गाल करें। एक ढम लह के बागा है ना है तरह नहीं संचेरो क्या पाधरी वत्त क्या आप नहीं हमारा प्रावार किले ते भी पता लगा के हाँ एदा फर्दन दे तो वालत साब को क्यों ढूंड रहे थे एना जी पता है इस पागी होके नस गया थाना और पूरे मले नू कहा कि कैसी वे में की कर बेठा तो आड़ी पता है इस दिए लड्डू बढ़ने का तो भी पन पर रहे है कैंदा रहना मैं पतो गी है बच्चा मैं चाइना दा पैदा कर दे लिए हाली में एद गुजरी और इनके पहले ही हालात बहुत बुरे थे लेकिन एद पे कुछ ज्यादा ही उन्होंने खर्चा कर लिया वे और एक कहावत है ना कि जितनी चादर होते ही पाउं पहलाने चाहिए नहीं इन्ह अपने खर्चे का ख्याल किये अब इस वक्त बुरे हालात हैं मकरूज हो चुके हैं हमारे शो में मौजूद हैं इनसे जानते हैं कि अब यह चाते क्या हैं मैं तुरह उच्छा है ना कोजथी हैं इन्होंना कादे वेचाए में श्यमा फोया तो कि आना था चिंग जिलैना पागिया नो तो ये दूनोस आपकी वेगमात हैं दशा हो नहीं पठी रहा बठी शाजरेत तरह चुटी रलोह कर दू पह खाते हैं अहां हो और में मलेटरी बनेट्टोरी करती फड़ीगी मैं शकला है लादिया देख लो भी टके दिया शकला निया बारा देवते ती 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 हजार पिया मेरा लबाता है निया तौ आप ही चुडू है तो वे बुडिया थे अपनी वेक होजिया ने तेरे प्या लाना नि प्यांता है तुड़ेंल वे की ता सी मेरी बात सुने आपका बच्चा इतना बड़ा कैसे हो सकते है बाझी गालबाद बड़ी करदा बादा कार्दा वा कार्शोटा वा इसी गालन नहीं है अजी बाहर खुलनी जगा जांक गाल सुनी दिये दिया गल्ला बेड़ी अज़, आपने बार मंदे नो फोन करके गहना मुबारको आपका बीटा फॉस्त आ गया वोगे ना एक गाल शाट पहके नहीं चाहिए थी वैसे हिना जी एक गाल सची सरी तो इंदसा है एक बढ़िया तियार हो के शोद यहीं है जी सही बार वैसे हिना साफ कि एहाई ते मैं रूंड या फीन आप एंपर आमारे या एना दे मूव देखो ते ना दे फैशन देखो मानना मैं उच्ड़ किया कोई भी शाय मेरे कोड़ी रही है पही नदी मेरा बेड़ागर को है जो तो मैं आ रहा है से मरे गोल्डन सेबर का रंकी पाच्पल ने मेरा ब पंचाया जितन उस्रावा हूं या बाबा बेखें ने कार्ण सिर्फ चूट बूल नास रखिया मैं जिटा बाहर जाके सिर्फ एंदा किनू मिलना बिले नू काम तो नहीं आया है तो बिला जारा अंदर कुतियार फिरन देया हूँ पाइना है भी तो डी बीवी तो डी बी को नहीं पता कि आपकी मिडल क्लास फैमिली है इतना आप खर्चा फोर्डी नहीं कर सकते 30-30,000 कि आप उनके बाल डाय करा रहे हैं एक दूजे थी खार्द है भी खर्चा किरां दिया पैसे नहीं किरां दिया अच्छा जिट आप पिंक सूट पां दिया मुड़किया भी श लाफ क्यों है वही नगी मै की कराम मेरी साथी ती आमर है मेरी शाथी करने चाहिए जिदो मेरी शाथी दिगालू दिये एंगे कुक चों जा लिए और तपाड़के लिए घ्लना करंड है इनी एक लुड़के नहीं करिया मुड़कार अप अधर मैंनो कही बरी अबारक वे तो आटी जरी पहन नहीं परिकालि, वह आगे जह पाकिस्दान वापस उगेंदा तैस की चीज उन्हों चाही थी वापस नहीं हूं पहले तो भी पुसूरी हूं दी जी उते एक दर बूना लाडकियन न तील पा कि आगल आई तर थलों हैं जी निकली हूं मैं भी फिर आकप जायी, जै अब तसला ना जितो शूशू हो ये ना फेर पानी पाया मैं लगी रहा है आके लो कोई ना शर्मेंद की हो ही हम लगा लगा जै जी तो गलना हो ही यहाँ यह जी वेगम नो कि निया का लगी ही यहाँ एना अक्या है ना कोना जदि ये बीग ये शॉपिंग थे जना ही पिछा कन्दा चलो सुपुर देखा हक एक सूट लेके आई या तर देड़ सो भारियों को बदलाऊन गई या एक साथ एक गैंद जी आवभी नी जञगा लागा अभी नीजगा लागा अक पहतया है? तेरी पैनी चाहता भी फिटे मौँ ते तेरी सेकंड छाहता भी लखलान लखलान ते तर पह भी फिटे मौँ इदर करो ए शोटी या हुआवड दिया और हेना जी आजी तरह बइठी है न वह बड़ी कॉनुटेंट है कि मैं बहुत सोनी है मैं तेरे साथ की जामा फिन नहीं है च्पीना बड़ा चला के गजे की वया काले स्टैंटर नहीं चाले इन अपनीज भी नाविय नपर इस अपनीज नहीं प्यारी कल बड़ा ती जारे बनीज आखे पढ़की अपनीज़ाख पड़की वेख किना लड़ना मिरना चबला ओतर वेख अफीने दा पुटी ने प्यारी कल बुद आती जा रहे है पुनी बीवी दात पड़की हाथ चड़ नहीं जद भी आत चड़ने किसे दिगांजी बट जन्दी अबाजी नहीं बाजी जड़े ज्यादा खूबसूरत पंजाबी बंदा तोती बागी जड़ा लाड़ा एंज करता ना ओस लमके लाड़ा तेरी बीवी नी जुगता कर रहे है उटके पेड़ा महार चबलाई कोई गा नी जुगता दिकरा सट लाग दिया अचाचा अचा जिए इदनी सी दिता नाल मुंडा लागी आई एक साब कर दिमसम्मी दा जूस पीता हो वे जो तो आज पाने ना मसम्मी ते बाद तो सिकड कर देने तो दूजी बेगम दा हो जाए मुझे बाद बताएं ती कपत्ती ओड़तों के साथ आप गुजारा कर से कर रहे हैं अच महों अराज को गिए बाद बाद में घार आजओं के यहां मामा घारा आ जो मैं तो अपनी मां चाही आदैनी का मामा तो आपने बाद लेंसे हो जाए मुझे अपनी माद बीना देख लाग फिया मेरा खराब करना बंदा बहा देख लाग किनो ने शौपिंग किया इतर शौ जोटी कटी महरान लें नमरें महरान बेच के ता है ने खर्चे पूरे की ते बेव कुफ़ा हुसा है महरान ची बागे प्रेक फेल करके नो समंदरी तका दे आप माल आप माल यह दो बागे ने तरी तो जो क्या रहे तो आप मेरी गास ओने यह एणा रेकापड पान आदी कीमन ठीट कीमन ती बेज़ा इना इता है और देखने अदे जोड़ा किने दाजी? बहुर यह जोड़ा तो कम से कम भी कोई, तीन सौ मेनी देगा इस हो दे मां मास्क लेया आगे मूह तो चाड़ के इना दे कपड़े तो ना कि एंख बाहन मेकप लाग दिन देंगे हो आख और अब नु गंदे नाले जो तक्का दे जेंज़ तियार उन ले लेकर निगल जायका य। गंदे खाले जुपा देता है वेचे वारी के बड़ा सोना जुआ कर लागी हैं चाकपना वे लुचै कर लाग भी ने पबना लो अबी दिए बड़ी रुमेंटिक हैं जाज में कीपाप यहीं रिख़ें यहीं दिए मेरे केपास भीले अपर आप ही निए और अई शेर्च कही पहां लाल कटे आप ली आ ओर इड़ी जी आ हैं अई का की तुरह न जो अच्छा दो मामाना दो ना दुख लगता ना ते बिली आरी दुनिया ने अपने बचे पाले ने जी मेरे प्योग ने बेगमा पाले ने मैं जहाना हिए मेरा आपड़ी आपड़ी दो में बेगमा मानना स्वेर तो लगदाना शाम तक हाथची सोटी रहें तुरी इदल देनी भेखें लाला इनू अच्छा लैटर लिया निक लाग विभी पेज यहां ओ तरह देली ने लागया पाहे कड़ा सईसे मेरी बात सुने मैंने आपका सारा दुख सुन लिया ठीक है हमने रिजिस्टर कर ली पहली बात तो ये कि आपको उतनी शादियां करनी चाहिए जितनी आप अफोर्ड कर सकते उतने खंचे करने चाहिए जित पे पास कहा है थे दो लिका मिश्री हुसन नहीं ए चिक्री हुसन है अप जाएंगी कैसे आप लोग मुझे बताई मैं क्या आप लोगों पर सुट्टू बैठे कि बाते विजिकर लेगे मैं आप सुफेदे बैटी सानु में तबाया मतनुगा दो यृ लैं तू जा दो ने यह पार शुट आप आप संथा जाएं falar नहीं रिष्टा नहीं दे दिया कि मैं अपने तीसरा रिष्टा नहीं देदे हैं मैं तुकरों कैसे में ना ला था कि जाकता फान टा शुरांगा आप अपर बैस ना इसन दे पर शुक्स फॉर्ड ना उशुम्टन सब्सट है वो हमसाय मुल्क में उसका कॉंसेप्ट चोरी किया गया उस बारे में आप क्या कहेंगे देखें मैंने वही का कि नूर साब की अपनी स्टोरी थी बहुत पहले तो उसमें फ़ंसेप्ट को लेकर जजीरे में फच जाते हैं और उनका पयार डिफल्म होता है और सारे कुछ वह सैंब पूरे पूरा हमारी फिल्म से उठाया है केसं आप कैसम इंधेगे'm लगेगा कि हमारी फिल्म से कॉपी किया गया है वो पूरी फिल नी उठाखे कॉपी करते Beck owner पूरी फिल्म झाप Pi करते हैं तो पता लग जाता है कि ये फूर्म फिल्म है इसफिन न उठाते हैं थाके पता भी ने जाले लेगए हो, इसमार्ट तरीके से छोरी हम करें लेकिन पकड़े ना जाएं। और अच्छे तरीके से कॉपी करते हैं। बस वो नो नो नकल दी अकल है बैसे नहीं। सलीम शेक साब आपने बेश्मार फिल्में की हैं। लेकिन आपको अपना आप किस फिल्म में अच्छा लगा? किस फिल्म में अपना किरेक्टर सबसे अच्छा लगा? और किस फिल्म में आपको लगा किजावेदश शेक साब ने थोड़ा सा हूसला कियا है और आपको जादा स्पेस दी है आपको बड़ा रोल दिया है। एक तो सबसे अच्छा मुझे करेक्टर जो लगा फिल्म में वो चीफ साथ थी और उसके बाद जब जितने भी मौके मुझे मिलें वो शेक साथ ने हमेशा बैलन्स किया है अब अगर उनका करेक्टर है तो उन्होंने उतना ही काम किया है और बहुत सारी फिल्में जैसे ये दिल आपका हुआ, खुले आसमा के नीचे, चीफ साब ये सारी फिल्में ऐसी हैं बलके जहीं प्यार ना हो जाए एवरेडी पिच्छ की फिल्म थी तो उसमें मेरा रोल जो था वो ऐसा ही था जो जितनी मेरी जरूत थी तो उन्होंने अपने आपको पीछे ही रखा हुआ था तो जहां ज़रूर थी उनको सामने आने की उन्होंने अपने आए, बिल्कुल अच्छा वैसे तोड़ा थेटर तो स्टार नहीं थी सलीम साब मैं ऐस चालर स्टार मैंने काम किया था बाकसंड टेलेविजन से तो पिर उसके बाद कराची टीवी के भाद किया, कराची टीवी के बाद पिर हो पिर फैल्म्स के बाद ऑफिंगे am teachers किया था, और जो के मुट जो बता है यह आपको लोगों को तियार करना जादा पसंदा है या फिर खुद तियार होगे प्रॉपर ट्रॉपर टिक-T็ॉकال बीडियो अचो बनाना पसंदा है यहार दॉत प्रॉपे टिकटॉक पर फॉलिवर कितने है اभ़ ना additional support कि कोमल मुझे बताओ, आपके माशाआला से तू मिलियन पॉलिवर्स है, तो किस तरह का कॉंटेंट बनाती हो आप? मैं जादातर मुलियर में खड़ी हो के अपनी वीडियो जादातर बनाती है, मैं किसी टिक्टॉकर के साथ नहीं बनाती, क्योंकि मुझे किसी के साथ वीडियो बनाना अच्छा नहीं लगता, तो मैं अकेली अपनी म्यूजिक के ओपर खुदी बनाती रहे तू मैं आपको एक जो ये तो आपने डायलोग बोल दिया, बहुत अच्छा बोले, अब सलीम शेक साथ डायलोग बोलेंगे और आपने आक्ट करना है, जी रेडी, वान, टू, थ्री, वे मॉलिया, एननु दर्स के में तेरी पक्की-पकी मश्रू का, पास, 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 बताईए, आपने पास कर क्यों, मुझे भी बच्छों में मामा मौलिया कहा करती थी, बस आपने डायलोग वापस बोल रही है, दुबारा कोई और, सलीम शेक साथ और कॉमल से गुपतगू का सिलसला जा रही है, लेकिन यहां वक्त हुआ एक ब्रेक का कहीं मत जाईएगा, हाजर होंगे, ब्रेक के करें बाते हैं, और हम हादर हैं ब्रेक के बाद, आप देख रहे हैं यह तारों से करें बाते हैं, कुलीम शेक साब, मुझे यह बताईए कि अपने कौन से किये हुए फैसले पर आज भी पच्छतावा होता है, यार यह तो मैं ना करता, जिन्दगी में बहुत सारी ऐसी ची आताहल बात मैं एक्टेंग आई बीच मैं किल्कल Shaw posición k____ बहुता है। लिकिन कभी-कभी सोचता हैं क्यों से कई कर लेना चाहिए था मुझे। हाँ, cricket खेल लेता, अभी भी खाहिश पूरी हो जाती है, हम खेल लेते हैं, शोबिस की टीम है, लहूर की टीम का, मैं कैटन भी हूँ, हम मैचेस खेलते रहते हैं, बहुत सारे बैचेस कराची के साथ, और दूसरे लोगों के साथ, इवन के हमने इंडिया के साथ भी मैचेस के साथ आजाता है, बस कभी-कभी खेल आता है कि यार क्रिकेट खेल लेते हैं ज्यादा अच्छा था, तो हम सवाल पुछरे ने हो था जवाब जो, Oh cricket छडंडा नहीं पुछ रहा है और को हीरोन चटन था पुछरा ने कुछ अधी का नहीं? मैं फड़ी ही नहीं थे चटन की सब्सक्राइब तुछ समझ क्यों नहीं रहे? और पुछर ने किस दा तोटा प्रेक अप होया के नहीं होया? प्रेक अप बड़े होया लेकिन पता नहीं लगा दिता यह होई पुछरे ने केडे ब्रेक अप पच्टावा होया वह एलनों पढ़ो या ची होगे पाप जी तुछ नहीं करना तुछी पुछ रहे हो कानने ची पुछी जा तुछ चौँच खिलो के पुछने बापे ता बड़ा जे शेक साब तती तती रोटी यह ना दे रखो दो मिंट बाद थंडी हो जी वैसे शेक साब कभी कोई ब्रेक अफसोस हुआ हो पच्टावा हुआ हो कि यार यह क्या कर बैठा नहीं कदे भी नहीं ना जी ब्रेक अप होंदा ही ओदा ही जो अगला को लापज़ना थी अच्छी बात है एपच्टावा कभी कोई पच्टावा नहीं हुआ किसी लड़की को किसी हेरोओइन को छोड़ने का बाद में दिल टूटा हो छोडने के बाद नहीं हेरोओइन तक तो बात ही नहीं पोची थि मैं उससे पहले की बात कर रहहा हूँ मतलब बहुत सारी होता है, ब्रेक अब हो जाता है, तो अफसोस तो नहीं, वो टाइम के साथ-साथ होता है, फिर बात में आप सोचते हैं कि इतनी ठीक ही हुआ था बता किस गालते हुदा, वो महिंगा सूट मंग लें दी सी, महिंगी कड़ी मंग लें दी सी, आई तो तेरा मेरा ब्रेक अब सलीम शेख सब क्या लड़कियां जो हैं, वो materialistic थी उस दौर में भी कि मुझे यह चाहिए, पर्फ्यूम दिला दो, महिंगा बैग दिला दो, वाच चाहिए, क्या इस तरह की demands हो तो आजकल ज्यादा है अच्छा आजकल ज्यादा, बताँ एक्स्पीरियंस है आजकल कभी, नहीं एक्स्पीरियंस तो बहाँ चाहिए, वे ओंजी ते शेख निया गे ना जी, इना दुमा पर हमाने जो कमाया आज तक कार नी लेंगे, अच्छा, सारा अगले दे कार देगे के गए, सारा इना कमा जी लगा है, एश्रीम सामने से हिरोइंदी ना लाया है ना सारा, बाबे ने हिरोइंदी माहा दे बड़े पैकर्चे ने, अच्छा, उनो चूड़ी तर पजामें, लेंगे, और यहीं नहीं नहीं देगे हैं को मैं प्यार मोब बच्चे दे रहे हैं, उन्हों कहनदा जी, बाबा में नान की शक्क समयला है, बाबा में दाद की शक्क समयला है, बाबा में चाम की शक्क समयला है, मा क्या मा का यह नान की शक्क है, उनका नहीं मनों तोटे दे कुछ शक के, बाबा अपनी दोसनों रोज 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 कोई चूड़ियां देता है कोई मेहंदी देता है कोई मिठी चीज देता है ए्क três वान काउ मेर्व घूर निकाल लो और उतो दित्ता भी कर्मी है जर अच्छा जिसने बापे ते दूजा विया और ने जिसने बापे ने फोन किता कुक नूँ खाना पकाना गाना मेरे बीविद कार देया जा खाना तो पेदी पहली बीविद कार देया जागे ए मेरे इसका जबारिज किनिया दास्ताना जानती आए मने ने जिट्र कविया कीता थे मझे फोन करके कहते है आऑ मैं कार प्सालिए एक गाल मेरी कार तक न जावे ज़ल में दूसरा भाके था नहीं अफसोस करना भाए अची ते आसान लाइंगा था तुसी किते ओर्टे लगा है अहीना नो तो शादे देना शाओ के शेह साभ आम कपड़े वे दुलेन ले सोंदी है क्या यह सच है? नहीं तान नहीं दखना अच्छा है उसी मोच कर देना अगा ओमल इन अधकारों का नाम सुनके जिहन में क्या आता है? हमाईयो साइद हैंसम हैंसम शान सूपर्स्टाफ शेरयार मुनवर नहीं जानती उस बचारे दिये ही प्रॉब्लम रही है उसे मलेच भी उनकोई नहीं जानता है शाहिद खास बाणड असे विक बल पीना मैं अच्छाइब में ही रगड़न के ओढ़ा रगड़न में रगड़न के ओज जवाद बसी में हिंदू जैक मैं भी पूछूंगा हिननने अजी बच्छाइबन – पैनकोऑ तand you Kumar आपने का का इना के पाद में ब्यूटिफुल, थैंक यू तो आर यू कॉमल आपसे तरीफा लगी है थानू ते ना नू गंदया करागे ते आप आपसे तरीफा करेंगे थानू दूमा नू गंदा करा है, बापनू नू ते बहुत गंदा करा है शेख साब जदो कुसे कुड़ीदी को तरीफ कर दी हो बेना, उस आप भी अच्छी लग रहे है कितना अच्छा परकल कुड़ता लगा है आपको मैं कहती हूं मैचिंग ऐसी मैने कभी ने देख आप भी तो प्यारी लग रहे है बस वो जूट होता है पैड़े, कपड़े, पैफे भी तरीफ करीज़ें आए पाजामा कितना अच्छा लग रहे है जान दे बाबाज जूती तो देखो कैंची चंपल भी अच्छी लग देख बस उसी अगो मेरी तरीफ कर देऊ सलीम शेक साब इन अलफास को सुनकर मीडिया के किन लोगों का नाम जहन में आता है नाजुक सना जावेद सना जावेद ओके लडाका फिर यहां पर भी अब बता दे कि सना रेशम बोल्ट ये बाट मजाहिया मीरा मीरा, ओके मुपट जुगन जुगन मगरूर मैंने एक प्ले बहुत पहले किया था उर्वा के साथ तो थोड़ा सा लगा मुझे बहुत परानी बात है जब नहीं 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 आई थी तो मुझे लगा कि थोड़ा सा टैंटरम है तो इसमें आप वो कह सकते हैं ठीक है और्वा का आपको लगा कि उनके चांटरम्स है घुसे वाली घुसे वाली डिरेक्टर है संगीता संगीता जी वो बहुत घुसे वाली थी चलाको मासी वसे आपको कहूं तो बुरा नहीं है जले मेरा नाम तो आपने ले ही लिया मेरे लावा इंडस्ट्री में से भी किसी का नाम आपको लेना पड़ेगा इंडस्ट्री में से किसी का नाम इनाम चलाको मासी हां जी रीमा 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 जी अब देख लें सलीम शेक साब आपको चलाको मासी कह रहें ने सामट इदा मधब चलाखो माती है तो अब कुलने ना है यह स्माट के सेंस में इभी विए रीडिक टॉकर में सब से ज्यादा ड्रामे बाइस कौन है में खुद रहे हैं ने अनकी ना कहिंद आनिसली में किसी टॉकर को जानती नहीं नहीं किसी से मिलती हूं वो टिक टॉक ने देख ती अच्छा वो सिर्फ मेरी आखों में देख ती तुम्हें यरकान है बापएद्य अखा जड़ी नहीं नजरी ने आव लिए जड़ो मीडिया में बता दो शोबेज में टीवी पर कभी आपने किसी को देखा और टीवी जिकए लगाँ कार् ichid के कितने ड्रामे नने तुम हें लामे बात setu नहीं लेकिन वे से अगर अच्छी एक्टर कौन है चले अच्छी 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 आव पता दे उर्वा मुझे बहुत पसंद है और क्रादी अर्पास एक्रा अर्वा आपको पसंद हैं यामी अहाला तस कर्द। सलीम शेक साब, मैं कुछ नाम लूँगी आपने एक लफ़ में उनकी परस्नालिटी को उनकी शक्सियत को डिफाइन करना है। टीक है। सेयद नूर साहब गुड डिरेक्टर गुड डिरेक्टर उन्हों नी वहला तरीफ क्यों कर रहे न। क्यों? ड्रेक्थृ। फिल्म कसम नहीं यह बात तहीं है। आपको उसकी वजात भी कर देता हूँ कि सेयद नूर साहब बहुत उन्दा डिरेक्टर है। उनको स्क्रीन प्ले का पता है। उनको फिल्म बनाने आती है। जब उनको काम कर रहे होते हैं, आपको लगता है। लेकि जब फिल्म जोड के आती है। मैं उसको कोऊँगा कि बहुत अच्छा डिरेक्टर है। जो इसको समझते। नूर सब जीनिस अदमी निढ़े। जीनिस अदमी ने तोथी ने पीरा जी वेरी फणी रेमा जी गुट डांसर पॉट डांसर उनसे अच्छा डांस इंडस्ट्री में किसी ने ग्याज तर रेली रेशम साहिबा गुट अक्ट्रस वेरी गुट गुट अक्ट्रस वेरी तलेंट